प्रसार भार्ती अभिलिक हगार की दोस्तों के सबा बहार सुनहेरे दोर का अनमूल खजाना अनिस्वी सदी के आखिर तब अन्ग्रेजी हकूमत के पाउं जम चुके थे हिंदुस्तान ने और अब वक्त था चलने फिरने का बीस्वी सदी के शुरू होते होते गाउं अस्वा और शहर फैलना शुरू हो गए थे सनती इनकलाब का आखाज हो चुका था रेलों की पठ्रियां लंबी होती जा रही थी और कोलतार की पकी सद्कें शहरों से काउं गाउं ऐसे जोड़ती जा रही थी जैसे बूड़ी दादी पुराने कपड़ों की टाकियां जोड़ जोड़ के लिहाफ त्यार करती लखनाउ से निकलते हुई एक सड़क ने बख्षी का तालाब और ख़दार यूँ घेर लिये थे जैसे एक ही बगल में दो बच्चे उठा लिया हूँ बलहौर, मलहौर और जगौर सरादूर खेल रहे थे एक सड़क धीरे-धीरे चिऊटी की चाल से राय साहब के गस्वे समेरी की तरफ पढ़ रही थी और वहां पहुंची तो उगलियां आस पास के गाओं भी समेट ली उनी में हुरी का गाओं बेलारी भी पढ़ता था राय साहब वहां के जमिदार थे और हुरी अर्फे भीन खाज़ कर देना नाईकालि का कर देए, तुप कर दोगा नाईकालि हम जाए, वुप तुप कर है! सब्सक्राए मेध हम धने खाली खाली कर दोगा है! खाए, खाए… लाओ, निकाल दो जी, कपड़ा लटता लाठी, हाजरी भरने जाएंगे मालिक यहाँ अरे, क्या ज़रूरत है, परसुनी तो गय थे अरे, भली मानस, मिलने जुलने सही बात ठीक रहती है गाहों के लोग विज्यत से बात कर लेते हैं वरना कौन है गाहों में जिसकी अभी तक कुर्की ना हुई यह अरे, खेज होते हैं, जब इदार की तो लगान ले ले और क्या, जान लेगा क्या जादा बुड़ बुड़ न किया कर मैं हूँ ना मुझे संबालने थे दुनिया तारी तू अपनी घरगरेस्ती संबाल और बच्चे पस बहुत खीए लो रह यह क्या पंच पोसघ ले आई वहां भी कोई साली सहलज गाहा है जो रीच जाएगी तो क्या है ऐसे कौन से सजीले नौजवान हो अब वह तो हम ही थे जो तो अब तो अमी थे जो तो यह क्या लगता है मैं बूड़ा हो गया हूं मर्द साथे पाथ होता है तुम्हारे जैसा नहीं वोचे दूबे साम घी ख कि अपनी सीसे में तू देख ले ना एक दिन गाय लागे खड़ी कर दूगा तेरे दरवचे पर अपना गोवर भी तरस गया दही दूद को अब गाया जाएगी तो देखन खापी के एक दन जवान हो जाएगा मेरा वच्चा कहा चल दी है बापू फिर वहीं अवेली पे इन बड़े लोगों के पाव पढ़के कोई फाइदा नहीं बापू अपनी जूती का कीचल समझते हैं हमको घर के बाहर जटक के अंदर जाते हैं तेरा दिमाग बहुत करम है कि बहुत वह लाल बोंटे वालों कि तरह बात करने लगाई है कि अमाता थंड़ा रख तेरे साथ सोना रूपा को भेजा था ओक गोड़ने के लिए खेत में उन्हें पानी लेने भेजाए मैंने रूपा को वह मत्की अ देख माँ मैं ले आई मैं ले आई कि मैं रूपा को वह मत्यूरों को अई हो यहाई हो यहाई को चैजा आदैनल जुढ़ा भाया जुढ़ा आधा उडिलाने के इंवातने अप पेठे कर रहा नहीं डावसाब के यहाई निकादो अीहाई आदमी है इमानदा ओपर समाइनती हाई अरे बाप के मरते ही दोनों भाई तो अलग हो गये अपने हिस्से की जमीन गए और जो सबसे नकित जमीन थी ती भोस करेंग पाज भighah होगी ओर देखलाओ वारा बिगा की फसल पैदा करता है, फोरी, इसलिए तो भाईयों के इंमत नहीं होती है, आक मिलाने की, तेखाना, कर से रांक शुरा के भाग गया। वोरी मिट्टी में बीज नहीं जान बोता है, तेखी का, सही बात है, तेक नदूसी है आए, अपजए जान नहीं होता है आए, आए, तेख्टी मारी तेखी के अधिए की इनननु आए, प्रूप आए, भाईयों के आए, तो मैरी गॉला बोला बाईयों का? अधिए नहीं तक ही जात हैं सुने हैं द्वेठो नही गया खरीदी हैं? हाँ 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 पजार बहुत चड़ गया है समझे ना असी असी रुपई के लिए है पर दुटो दुटो बचडियां भी तो मिली है साथमा अब उतो खर्चा बढ़ गया अग तुम्हें ही बताओ इसे बचवा को कैसे अलग करे ना उनका भी तो हिस्सा होता है ना गाहक कि रुपई का आठ तेर दूद मनता है अब परी वया कवरी गाय तो बहुते ही संदर है अब यहां अब करता है पले लो श्यत्र में लिया उत्यमें देंगा और रही बात बच्छडियों की तो हम पाल लेंगे ना अब भूला भाईया नगदी तो हमाई पलाईया तुमसे नगदी मांगता कोने भाई तुम तो ऐसी बाते करते हो जैसे हम तुम दो हो ना अब तुमसे का बताऊं भाईया सुन्दर सी गाय देखी तो मन लग जाए गया जितना रुपया घर में पड़ा था सब बजार में रख दिये अब एतने गाय बच्छा को क्या खिलाओं घर में चुटकी भर भी भूसा नहीं बचा तुम तो जनते हो दस पंदरा गाय बच्छा इसे बधी रहती है तो हम सकाह नहीं का का अभी गए रोज हमने एक गारी भ कि तो डगवित रुपय भूसे के लिए दे दो एक बाद में दीरे दीरे आते रहेंगे पालवान चला बढ़ाव गाली तो हमाई पास हाई नहीं भईया थोड़ा बहुत भूसा बढ़ा है सुआ के उठाए लो अब भूसे के लिए हम गया ले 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 तो हमाई हाथ नक तुम्हारी भावी जो ताने देंगी सो अलग हो बड़े खुशकिसमत हो भईया ना राजनानी बैटी है गर समालने को हमारा तो जब से जोरू गई है घरबार एक ताम तूट गया है बेटी बहूं के मोताज बन गया है बिन घर भूत कर देरा भईया तो भोला भीया तुम कहीं सगाई काय नहीं ठीक करत हो भागवान की तया से सब कुछ है तुमाय पास लोग अब अब हम कहां से खोजे भईया इसे बुचार जगा बात चली थे लगल ता ठीक है हम खोज में रहेंगे का है कि हमाई ससुराल में एक आउड़त है अचा तीन चार साल हुए जने क्य दिन काट रही है वह ऐसे देखने सुनने में भी बहुत अच्छी है सुनो जब तुम्रे खुजी हो बठा देना एक बाद चल के देखा में ना हम पहले ठीक कर लूँ का है कि ऐसे कामों में जलबाजी करना अच्छा नहीं होता रही है लेकिन वह बात भूला नहीं कैसे कि ह हमारे बड़े बुजुर्ग तो तुम ही हो ऐसे एक वरी भाई या कबरी गाय समझ लो आज से तुम्री भी जिस दिन कहोंगे खुद आके तुम्रे घर के खुटे से बात के जाओंगा अरे भूला भाईया तुम आकर पहले भूशा उठाए लो अहां गया तो जब देवी म कि अरे वही बिन घर नी घर भूत कटे रहा हो काई से भूल साकता है अचा रही यह आए को पाई लागो ज्यादर कि फबाए बड़ा है तुम्हारा चोटर भाई है नहीं जोहता जा। कि वहाँ है रिखा दो सर्कार से मिलने आया था but शरकार ने किसी और दिन कचैरी में आपे मिलना अभी बहुत व्यस्त हैना क्या कर रहे हैं मालिक? पतानी कुछ से लिख पड़ रहे हैं तुम चले जाओ हाओ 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 पहला निसा का आओ हुरी आओ हमारे एक चचा हैं पढ़ लेते हो रही पढ़ लेते हो रही एदे जरकार बस आइसे ही आखर आखर जोड़त बढ़ लेता हैं हमारे एक चचा हैं जिनको रांद से बड़ी अकीदत है फार्सी मेरा मायन का तर्जुमा कर रहे हैं कुछ किताबें मंगवाई हैं वही निशान लगा कर भीज रहूं है अवाजादी के आंदोलन से फुरसत मिले तो हम भी कुछ बिद्या पाठ का काम करें सरकार सरकार सुनत हैं कि आप वो कॉंसर साहब की मेंबरी छोड़ के जेल चले गए थे गांदी बाबा आपको बहुत मानत है कौन लोग बताते हैं अरे गाहों में सबही लोग कहते हैं बहुते इजद से नाम देते हैं अच्छा कहते हैं कि गांदी बाबा आपको बहुते मानत है हाँ भाई वो ठारे महात्मा कभी कोई स्यासत की बात निकलाए कोई काम निकलाए तो पूछ लेते हैं हम से मेरे तरगार दिवान जी कही मालिक होरी आया बेलारी से बड़े काम करता है हमारे इसे चाच पानी कुछ पूछिये जी अच्छा होरी मैं जरा चलता हूँ तुम शर्वत पानी कुछ पी कर जाना यह हम भी चलें सरकार फिर हाजिर हो जाएंगा ठीक आना कभी पाए पापू यह सोना महंगा होता है के चांदी पूछा पूछो सोना बढ़ी के रूपा रूपा यदि चांदी बड़ा नहीं बापू दाम किसके बड़े दाम नहीं उमर पूछो किसके बड़ी उमर नहीं ना बापू सोना कहती है कि उसका नाम बड़ा है और मेरा छोटा बोलो ना बापू अरी यरी यरी बाल क्यों ठीच रही है बापू के बोलते नहीं बोलो ना देख मैं बताती हूं जिसको पहले जल्दी सुस्राल जाना हो न वो हो बड़ा अब बोल जाएगी पहले क्या हुआ राय साहर के उधर बापू होना कै था कुछ नहीं हुआ बस हाजरी लगवाया है मुफत की हाजरी लगवा कि क्या मिलता है तुमको देखो इस बारे में सभेरे भी हमारी चर्चा हो चुकी और तुम हाथ मुझ धोने से पहले थोड़ा भूसा निकाल के डाल दो बोला के लिए बड़ी जरूरत है अब बेचने को भूसा नहीं है हमारे पास हमारे बैलों क मुश्किल से पूरा पड़ेगा बेचने रहाँ भ अबुसा हमारा अगाय उसकी आख अंजने तक तो दूद दिया नहीं आज तक गाय क्या देगा अज़े जवानी कसम उसने तो गाय था मादी थी मुझे पच्छी गाय की रसी था मादी मेरे हाथ में अब मैंने सोचा संकट में पड़ा आदमी की गाय लूँगा तो पाप ल मुफत में बीस रुपए का भूसा ले ले और गाय दे दे बाकी बचे साथ हम देरे देरे चुका देंगे क्यों मा और का इह तुम्हारा धर्मात्मापन तुमको लेडू बेगा तुम लोग नहीं जानते मैंने ऐसी चाल सूची है कि गाय यू हाथ में आज़ेगी अच्छ है मूँ पिर से बया करने को फिर रहा है उसका बया पक्का करना है बस तो अब तुम उसका बया ठीक करते फिर होगे यही एक काम रह गया था हरे हुआ है मेरि तदभीर किसी का घर बास जा है तो इसमें क्या बोरा ही है वजी असी में गाय देकर भी घर भोला कई बसना यह हैं कि वोले गम-खोड़ थो हुआ है तुम्हारी बड़ी तारीफ करते हैं इस लगे जिस दिन मुक्त बिख लेता हूं कुछ ना कुछ नगी जाता है मैंने का वे, हमारी तो कभी पैसे देच नहीं होती है तो तुम्हेरे भाग्या कोटे, हम तो रोज तुम्हे मुह दिखावें पापु, पापु! हाँ, आया है बोला काका पापु, सुना, पहले मंदो मन पूसा थेटियो, फिर ब्यार ढूनने निकलना तो, अरे, आदमी दुआरे खड़ा है, जाओ जाके उसके लिए खाटबार बिछाओ, थोड़ी बल मंसी जीखो, कुछ सर्वत पानी पूछाओ, जाओ, जाओ तो, अरुब गाम में आये है ना, तोड़ा तमाखु देखो डिपे में तो, नहीं है तो, एक पैसे भर का मंगाले ते जाओ, सठ्ञानी दुकान से, अब को अबड़ से बचे तब ना? नहीं है ता माखू तो ना सही, भोला कॉनो महमान थोड़े हैं अच्छा कॉनो ने उता दिया है तुमने राम राम भोला भईया राम राम होरी भईया एक बात बताए होरी भईया कहो अच्छी घरनी घर में आ जाए समझ लो लच्मी आए गई यह लोग पर लोग साब तुधर गया बड़े आज्याकारी बच्य है तुम्रे हां बस सब भगवान की कृपा है वो गोबर भर रहा है तुवारा खांचा एक बात बताएं एक खांचा नहीं दोई खांचा लूँगा मैं गया और राया नहीं तुम कहें आओगे गोबर चला जाएगा वहाँ छोड़ के लटी आएगा अरो नहीं तब खोरी भईया तुम बहुत बड़े धत्मात भार यह बस जरा कहके आता हूं हाँ आई खई नहीं लो नहीं थी नहीं बस अचा अचा हम्हम हम्हम एक-एक मन के दुई खांचे मांग रहे हैं अब तुई मन भूशा तो गया और जो खोबर के सुननी पड़े की सोवलक कोई भूल पात लेने तो आई नहीं जो तो करिया लेकर आवे दे रहे हो ना तीन खांचे भूशा ते दे और कापता गया की बात बन जाए जिते जी अपने दरवज्जे पर गया तो बन ही देख लूए गबार यह ठीक है बाप पेटा दोनों चले जाएंगे घर तक की पहुंचा गया आएंगे कुछ गाह बता हैं कुछी शंजय भी आरे सारी ग्रियस्ति का जनजाल हम देसे गाह भैंस को चारा मही दूँ धोऊं भी मही हाथ लेके मही जाओं अब दोनों बेटे का करते हैं का करेंगे बढ़का है कामता है सवदा लेके हाथ में भेजो तो आधे पैसे का है अरे जूए चरस की लट लग गई है ना अवर फुटका अग छोटका तो संगीत में मतवाला रहता है साज हुई नहीं कि ढोल मजीरा लेके बैठ जाएगा हाथ हो पहर उसी दूने का करेंगे अरे गोबर अब आपू इटव कि बिटिया है जूनिया वह भी नसीब की खोटी तुम तो आय हो ना उसकी सगाई में अरे हाँ भी या गोबर काका बिटा तूने जूनिया को देखा है ना हाँ काका हाँ एतना अच्छा वर्थ था बंबई में दूद का दुकान करता था तंगा फसाद में किसी में छूरा दोक दिया हरे सारा घर जोट हो गया और भी टिया वीटिया सवराल में उसका नादर देखा संजे तम ले आया अपने ख़ो वह अभर अच्छा किया वह ए एप वही देखना करूंस का यह एक है है हूँ आज वेटा आपको आपको आजो ए हुआ है आए जुनिया दी अरे ब आप अरे बटा जड़ा खटिया तो भी छा अरे खटिया राने दे उजड़ा गोबर का भूसा उताथ आप अरे जुनिया बटा एक बालती ताजा पानी तो भर लाकुए से हाथ पालता हुना कहा पानी भर्ती प्रेगी बचारी हाँ जा हुआ जा हुआ आप हुआ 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 है प्रिंगे है जो नहीं हैै आप बैठो वहुत अच्छी हवा बाए रही है तम बाकू बनाई हाँ काहा है बैठो बनाई जे हाँ लाला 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 लाला... लाला...